यहाँ पर आप सोच रहे होंगे कि मैंने गर्म पानी में ब्रेड को डालकर ब्रेड को ख़राब कर दिया है। अरे अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने इस पर लाल मिर्ची क्यों डाल दी है, इस तरीके से तो ये सारी ब्रेड ख़राब हो जाएगी। तो घबराइए नहीं, आज मैं लेकर आई हूँ ब्रेड की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी, वो भी लाल मिर्ची वाली। अगर आप एक बार इसे ट्राई करोगे तो बार बार इसी तरीके से ब्रेड को खाना पसंद करोगे। अगर रोज़ एक ही तरीके की ब्रेड खा खा कर बोर हो गए हो तो ये वाला तरीका ज़रूर अपनाएँ। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी में ब्रेड को जो है अच्छे से पानी में मेल्ट कर लिया। पानी में जो है ब्रेड अच्छे से घुल चुकी है और अब मैंने कढ़ाई को भी नीचे उतार लिया है। इसी के साथ में अब हमें एक आलू को कुछ इस तरीके से कद्दूकश करना है। जैसे बड़े बड़े लच्छे नहीं होते उसी तरीके से हमें इसके लच्छे निकाल लेने हैं ताकि इसके बाद में हम इस आलू का बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल कर सकें। तब तक आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए कि आप ये मेरा प्यारा सा जो वीडियो है वो देश के कौन से कोने से देख रहे हैं ताकि मैं आपका thanks कर सकूँ। पिछला thanks जाता है गोदावरी जी को जाता है नेपाल से और कविता जी को जाता है भोपाल से और लव कुश को जाता है दिल्ली से, तो वहीं पे मनीषा जी को जाता है परमल से। तो आप भी मुझे कमेंट कर दीजिए ताकि आपका नाम जो है मैं अपने अगले वीडियो में मेंशन कर सकूं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आलू को जो है हमने अच्छे से कद्दूकश कर लिया है, उसके लच्छे भी निकाल लिए हैं। अब इसको पानी में डालेंगे ताकि इसका जो वाइट स्टार्च है उसको हम निकाल सके और इसको अच्छे से वॉश कर सके। इसी के साथ में अब आपको एक गरम कढ़ाई में तेल डालना है और इस जो आलू हमने अभी जिसके लच्छे हमने तैयार करे थे उसको कुछ इस तरीके से फ्राई करना है। जैसे ही ये आप आलू के लच्छे इसमें डालोगे आप देखोगे कि किस तरीके से ये जो आलू के लच्छे हैं वो अलग-अलग हो जाएंगे और बहुत ही अच्छे से ये पकना शुरू हो जाएंगे। ज़्यादा नहीं पकाना है, बस थोड़ा ही पकाना है। इसी के साथ में ये लच्छे जो है ब्रेड के साथ में डाल देने हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि मैं अब आगे क्या बना रही हूँ, तो मैं आपको बता दूँ कि इसमें मैंने यहाँ पर प्याज डाल दिया है, साथ ही साथ मैंने हरा धनिया भी डाल दिया है और अब मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ एक हरी मिर्ची। इसी के साथ में मैंने यहाँ पर थोड़ी सी कसूरी मेथी भी डाली थी और साथ ही साथ मैंने यहाँ पर अदरक का पेस्ट भी डाल दिया है। और अब इन सबको जो है मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा, कुछ इसी तरीके का मिश्रण जो हमें चाहिए था वो हमें पूरे तरीके से मिल गया है, ये देखिए। और इसी के साथ में अब हम डालेंगे इसमें लगभग दो तीन चम्मच के करीब बेसन। बेसन का इस्तेमाल हमें बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि बेसन के बिना ये जो ब्रेड वाली रेसिपी है वो पूरे तरीके से अधूरी है। अब इस बेसन को भी हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और इसमें कोई भी लम्स हमें नहीं छोड़ने हैं। आप चाहे तो स्पैचुला को हटाकर एक हाथ की मदद से भी इसको अच्छे से मिक्स कर सकते हैं।
और इसी के साथ में दोस्तों अब हमें एक और चीज़ करनी है, वो है मसाले। जी हाँ, हमने मसाले यहाँ पर डाले नहीं थे, हमने यहाँ पर थोड़ा सा स्वादानुसार नमक डाल दिया है, साथ ही साथ थोड़ा सा गरम मसाला और थोड़ा सा धनिया पाउडर का इस्तेमाल किया है। और अब इन मसालों को जो है हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया है क्योंकि हमने लाल मिर्च को पहले ही इस्तेमाल में ले लिया था। अब हमें एक चम्मच की मदद से कुछ इस तरीके से गरम तेल में इनको अब फ्राई करना है। ये देखिए, एक एक करके हमें कुछ इसी तरीके से ये जो हमने ब्रेड का जो मसाला तैयार किया है, जो मिश्रण हमने तैयार किया है, वो डाल दिया है। अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर यहाँ पर मैं आज क्या बना रही हूँ। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर मैं बना रही हूँ ब्रेड की बहुत ही शानदार सी रेसिपी, जिसे आप ब्रेड पकोड़ा भी बोल सकते हैं, क्योंकि अक्सर ये रेसिपी हम बेसन के साथ में ही खाते हैं। लेकिन अगर आप ब्रेड में उबाल कर और लाल मिर्च डालकर बनाओगे तो ये बहुत ही टेस्टी सी चीज़ बनेगी। तो मुझे तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लगती है। और इसी के साथ में आप देख सकते हैं कि मैंने बहुत सारे ये जो ब्रेड के पकोड़े हैं वो डाल दिए हैं। अब आपको एक चम्मच की मदद से या फिर एक करछी की मदद से इनको कुछ इस तरीके से पलट देना है, एक एक करके पलट देना है। और ये हमारी जो रेसिपी है वो बहुत ही जल्दी जल्दी बनकर तैयार हो जाएगी। तो दोस्तों आप लोगों को ये रेसिपी कैसी लगी ये मुझे ज़रूर बताना, और क्या आपने भी कभी इस तरीके से ये रेसिपी अपने घर पर बनाकर तैयार करी है तो वो भी मुझे बताना। और साथ ही साथ ये ज़रूर बताना कि आप ये मेरा वीडियो कहाँ से देख रहे हैं, ताकि आपका नाम जो है मैं अपने अगले वीडियो में ले सकूँ। तो दोस्तों मैं चलती हूँ और आपको फाइनल लुक दिखा देती हूँ। तो यहाँ पर ये सारे पकोड़े जो है वो बनकर रेडी हो गए हैं। मैं चलती हूँ दोस्तों आ, हरी चटनी के साथ में या केचप के साथ में, जिसमें आपका खाने का मन करे आप उसके साथ में इंजॉय कीजिए। और एक बार अगर आप इसे बना लोगे तो बार बार इसी तरीके से बनाना पसंद करोगे, क्योंकि बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। तो दोस्तों मैं चलती हूँ, आज की इस वीडियो में इतना ही। Bye bye friends, take care.